जिहा संगर्ष करता केदारनाथ इस पर आज हम चर्चा कर रहे हैं और आज हम पृतकरिया भी ले रहे हैं और सवाल भी पूछ रहे हैं क्योंकि मामला इस सुबह केदारनाथ धाम से जुड़ा हुआ है और कुछ और भी गेस्ट हमारे साथ जुड़े हैं उनसे आपका तारूफ इस वक्त हम कराने जा रहे हैं लगपत बुटोला कॉंग्रिस नेता इस वक्त हमारे साथ जुड़े हैं लगपत साब आपका बहुत स्वागत है नवीन प्रिशाली आप नेता इस वक्त हमारे साथ है नवीन प्रिशाली जी आपका बहुत बहुत स्वागत है संतोष तिर्वेदी केदारना धाम तीर प्रोईथ है वो भी इस वक्त हमायसा जुड़ गए है संतोष जी बहुत बहुत आपका स्वागत है और मैं चाहूंगा थोड़ी देर पहले विपिन कैंतोला साब जो की बीजेपी प्रवक्ता इस वक्त हमारे साथ है उनसे हमारी बात हुई मैंने उनसे सवाल किया कि बहुत कोई सरकार का नुमाइंदा अब तक पहुचा केदारना धाम में देखने के लिए जमीनी हकीका जानने के लिए क्योंकि तीर प्रोई समाज की तरफ से तमाम तरह की बाते लगाता राती नहीं है मैं चाहूंगा कि सरकार के प्रवक्ता भी इस वक्त हमारे साथ है संतोल जी देज भी आपको सुन रहा है केदारना धाम जिसमें हम कह रहें कि संघर्ष में इस वक्त चल रहा है वहाँ पर पूर निर्मार कार्मियों कामों को लेकर तमाम तरह के आवाज बुलंद की जा रही है क्या दिक्कते पेशा रही है क्या समस्या वहाँ पर इसके बारे मैं चाहूंगा कि संतोल जी बताए संतोल जी क्या कहेंगे केदारनात में चल रहे कामों को लेकर प्रधान मंत्री के डीम प्रोजेक्ट को लेकर तीर्थ प्रोई समाज सवाल उठा रहा है क्या सवाल आपके हैं क्या समस्या है बताएं बिल्कुल तीर्थ प्रोई समाज जो है 2013 दोपजार से ही सरकार जिस तरह से तीर्थ पुरुईतों को भिना बिश्वास में लिए गेदारनात में पुननिर्माल कार्यक्ते नाम पर सिर्प जो है आदे अधूरे काम केदारनात में कर रही है और तबी जो है पुनरवास का नाम दे करके तबी जो है धिम प्रोजेक्ट का नाम दे करके सिर्फ वहाँ पे जनता के पैसों का दुरुपयोग हो रहा है लाखो करोडों नहीं अर बहुत रुपे का जनता का दुरुपयोग हो रहा है मैं इस सरकार से चाहता हूँ इस सरकार से पूछना चाहता हूँ आकरिकार जहां सारी दुनिया जो है आप दिकी से परिशान है वहीं एक तरब जो है सरकार इतना पैसा के दानात में दूर्पियों करने के लिए कहां से सरकार के पास इतना पैसा आ रहा है इसका उधारन में आ दॉबधं contemplation ऐसे मंद्र की बग्यता ढूत ही ती जो कि बिना वास्तु के संकराश्चारे जो मंदिर बना रहे हैं उसके तीरत प्रोईतों ने कड़ी नाराज़ी जताई और उसके बाद सरकार ने वो करोणों रुपे का जो टंदल बनावा था वापस जो है सरकार ने उसको तोड़ दिया मैं सरकार से पूछना चाहता हूँ आखरी कार सरकार इन पैसों का दुर्प्यों क्यों कर रही है उसके पास सरकार जो है लेकिन तीर पूर्जी मेरा संतोर जी सवाल यह है कि क्या इन सब के भी जब सिपू निर्मार का काम चल रहा है या कुछ अमबक्त की पहले बात करें जिस तरह से लगातार आप लोग आवाज बुलंद कर रहे हैं सरकार का कोई नुमाइंदा वहाँ पर पहुचा है आप लोगों से बात की है कुछ जानने की कोशिश करी बिल्कुल भी नहीं हम लोग जो हैं यहां की किस तरह से पुनेनमा कार्य होना चाहिए सुरू से ही सरकार को आवाज दे रहे हैं हमको पूछो हमारे पुराने पूरवजों को पूछो किस तरह के यहां क्लाइमेट होता है कुन सा मैंकेल यहां के पेगा सिमेंट के कितना लगेगा कितने यहां के पत्थर लगेगे लेकिन सरकार उल्टा मूँ फेर करके जबर्दस्ति वहा Someted Hair के सरकार वहाँ पर बड़े कार्या कर रही है जो बिल्कुल वहाँ के लिए भीजी कोथ जो पूची हम लोगों को पूचना चही है अभी तख गौरीकुन से क्षेदारना तक सरकार ने आपदा में गए X 입 गए वे सारी दुकाने सारे बियापारी जो है और वह होगे थे अभी तक सरकार मंदल तीर्ट प्रोईतों का बोधीची से मिलना चीए चाहिए वहां पर धियम साब आए कहीं बार मुक्षमंतरी जितने भी उत्राखन में तीन मुक्षमंतरी हैं सारे केदानात आ चुक हैं लेकिन हमारी बात किसी से बिल्कुल भी वो और की अधिकारी नेता के जब भी आता है हम उन् से मिलने की कोशिश करतें लेकिन वो हफ्तीरत प्रोईतों से बिल्कुल मुँ फिरते हैं क्यों कि वहाँ पे पुनल मानकारिया की जो दसा और दिसा है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है सादू संतों की गुपाओं को अधिकरन करते है तीर प्रोईत समाज को बिल्कुल किनारे कर दिया गया है किसी तरह की हमसे राए ने ली जा रही है वास्तू शास के साथ से तमाम चीज़े होनी चाहिए उसके बारे में भी हमसे पूछा नहीं जा रहा है करोणों रुपए का गाट 28 करोणों का गाट उनी ने बताया यह तोड़ दिया ग्या जंता के पैसे की बरबादी है तमाम त्रह के सवाल उन्हें उठा है बिल्कपद बोटोला जी भी हमारे साथ थे लगपद बोटोला जी केदार्नाद धाम के पुनेंर माल कामों को लेकर जिस तरह के सवाल उठ रहे है कॉंग्रेस का क्या कहना उस पर? जिस तरह से इन्होंने आपने देखा देवस्तानम बोर्ड बनाया इकावन मंदिर लिए उस मंदिरों के अंदर छोके छोके मंदिर है उसमें भी कही न पंड़ा समान तील्ट प्रोई न किसी कब रोसे में लिया गया उसके अलावा आप देखो दे हमारी हां फे बारा साल में वढ़ें सब्सक्राइब वर्डे के लग सद्वाट को लुठाओं के अंधर लेकि सरकार के watch लOOOO नाmbतर यूं erDash प्रुट में प्ह exceptedaz में अखैने लिए पैचान पूरे बिश्व में कि पैचान के लाइन के पर्ट पर्टोलीजी पैचार ने इस पर कोई दोराइन नहीं है देश की दुनिया की लेकिन क्या विपक्ष का कोई नेता पहुंचा वहां पर समस्याओं को देखने के लिए काम कैसा चल रहा है मैं कहना चार जब 2013 को यह आपदा आये थी उसके बार लोगों ने कल्पना नहीं की थी कि उत्दाखन आड़ दस्ताल तक यहां का जो हमारा एकोनोमी का बड़ा हिस्ता देवास एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि तूरिज्म से चुड़ा हुआ है और विशेज करके हमारे जो सब्सक्राइब तूरिज्म से चुड़ा हुआ है उसको लेकर के पड़कालिंग सरकार ने माने हरीशावाज जी की सरकार ने हौत अच्छा काम क्यार हौत उसमय हमारे केंदेश चीशवर नियुक्त करके वहां पर काम करने का काम लेकिन जब से भाज़पा के सरकार और माने पर नियमान पर उन्होने बात की है उसको लेकर जो काम चल लेकर लगाट कार में अस्ताने निवासी हो चाहे हमारे वहां के जिन लोगों के वह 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 लोग है उन लोगों के ना भरोंसे में लिया जा रहा हुँ पूच्छ कोई भी न ही ली जारे आप देखोगे कि वहां करने की बात करे हो और वहां पर इतना बड़ा ब्याप ब्रहश्टाचार आप सोच सके भाजपा ने उत्रा खंड को किस तरह से ब्रहश्टाचार से एक पूरे के पुरे पूर्देश को ब्रहश्टाचार की चप्वेट में ले रखा है यह आप इसके छोटी से बार लगी है ठीक लगपत जी आपकी बात आगी मैं आओंगा और उसके बाद मैं नवीन पिशाली जी के पास जाओंगा काफी देर से मायसा जुड़े हुए हैं फिलाल देव भूमी क के दंगल में रुकते हैं छोड़स से ब्रेक के लिए हम जल्द हाजर होंगे चर्चा जारी रहेंगी आप देख रहे हैं के नियोस खबरों का सार्थी दूर कितना भी जा इस जुबाँ से दूर नाचा पाऊगे विमर बोलो जुबाँ के स्ट्री किस तरी की तैयारी जो है गामी 2022 की जो पास आस्पेक्ट जन्ता बताईगी उसको हम अपने पैनिफेस्टों में प्राइड इवाल देखें तो राजदानी तो पहाट में होनी जी है गैरसान इतनी बढ़िया सेंट्रली लोकेटेड जगे हैं कि पू कानून को उसके बाद में और स्ट्रॉंग करने की जरूरत हैं कोई भी ऐसा सिस्टम ना बन भाए कि पाइपास करा जा से कि उसर बाइस में कहां से लड़ने की ता उसमें अगर वो हटा रहे हैं मुख्या मंदरियों को तो इसका मतलब कारे काल तो खराब रही होगा गर गर में जाकर के लोगों को पिज़्दी का एक रोज़ी तो गारंटी काट दिया जा रहा है आप देख रहे हैं की नियोज खबरों का सार्थी ब्रेक के बाद आपका स्वागत है संगर्श करता केदार धाम जिस पर आज हम बात कर रहे हैं और तीर प्रोष समाज का भी दर्द हम सुनने हैं उसको आपके सामने भी रख रहे हैं नवीन प्रिशाली जी आप नेता इस वक्त हमाए साथ हैं नवीन प्रिशाली आप क्या कहेंगे पूर निर्मार कारियों को लेकर जो तीर प्रोष समाज है जो मुखर हुआ है जो सवाल उठा रहा है उसको लेकर आपकी कैपर्ट करिया है जो जो बिश्वार के करोडों हिंदू की आस्ता का केंद्र हमारा बाबा केदारना ध्धाम जो है वहां पर जो हमारे पंड़ा पुरही समाज ने जो आपति दर्ज पीज़ है इस घटिया निर्मान पर वो बिल्कुल बिल्कुल जायज है और हम उसका समर्थन करते हैं क्योंक कि जो उनकी आवाज है, जो उनकी मांग है, उनकी मॉनिटरिंग जायज है, क्योंकि वहां पर आप देखने हैं कि एक तरफ तो राजी सरकार कहती है कि ये प्रधान मंत्री जी का ड्रीम प्रोजेक्ट है और दूसरी तरफ उस घटिया निर्मान में जंता के धन को बरबाद कि जा रहा है, तो जो बंदर बांट हो रही है, और इसमें ये भी आया भी स्वामी जी में बताया कि 28 करोड के घाट को सिर्फ इसने तोड़ दिया गया कि करनल कोठ्याल का नाम उससे तोड़ा था, जब वो निम सस्ता के द्वारा वो पुनार निर्मान में शामिल हुए थे, आज उस घाट को तोड़ा जा रहा है, ताकि करनल कोठ्याल का नाम गुंकुल भी वहाँ पर न रहे, क्योंकि करनल कोठ्याल अब हमारी पार्टी के मुख्यमंत्री चेहरे बन चुके हैं, और इस वक्त भारती जंता पार्टी आमाधी पार्टी के बरते कदमों के आहट से क कहीं कहीं घबराई हुई है, और जिस प्रकार से आमाधी पार्टी लगातार भारती जंता पार्टी सरकार की जो घष्टाचार के पोल है, उसको खोलती जा रही है, और दिन प्रते दिन उसकी परत खोलती जा रही है, इससे कहीं कहीं सरकार में डर है, और जो ये घटिया न पर दर्शक का काम किया है आज भी वो सरकार को एक guidance दे रहे हैं उस guidance का सरकार को पालन करना चाहिए उनके आवाज को नहीं सुना जाना दुखत है और हम सरकार से आगरे करते हैं कि जल्दी से जल्दी चीजों पर सुना जाए सरकार का परतिनेंदियम अंडल वहां पर जाए औ परमंदी की भविता को खराब करें यह सरकार को नहीं करना चाहिए और यह सरासर गलत है और इसका गलत परणाम होगा जी ठीक विपिन कैंतोला क्या कहेंगे हम आपने सुना तमाम नेताओं को भी और तीर प्रोज़ समाज के जंतूर जी भी हमारे साथ है वही आकिर क्या व चाहिता है किसी भी आप तीर प्रोज़ समाज के लोगों से आप वहां की वास्तु सत्थी को देखते मदेनजर बात नहीं कर लिए क्या डर है बीजेपी को बीजेपी को क्या यह लग रहा है कि हम बात करने जाएंगे जोंद देवस्थानम बौट को लेकर बात होने लग ल सब्सक्राइब करने हैं लोग को किसी बात को मानते हैं अगर खुल के अगर आप बता संतोर की बात नहीं कर रहा हूं मैं उस विश्वास में नहीं लिया जा रहा है घाट को आप तोड़े दे रहे हैं और काब में जिसे कह सकते हैं घपले बादी चल रहे हैं इन तमाम चीजों को लेकर मैं आप से सवाल जाना जवाब जाना चाहता हूं सब्सक्राइब कर ना था रहा हैं जा पर ऑ्पर बहुत सारे लोगों का अलग अलग से गुट हैं इसलिए आप पहूंच नहीं पाती है वह वह बीज एपी की पारिटी नहीं है वहां पर जो हो जाएगा आप आप एगीचा निरंबन गर चूर्यले बीच में बोलो मैंने आप नहीं दिश्टानम बोट पर आप बोल रहे हैं कि आपके पर संदेज माई और हमारे उस्ट प्रोईतु में धू नहीं पून आपके बास उल्शेटी यह संटोजी hiệnिया में सुने ऐक बात सुनिया आपको से आपकर वह सुनेये का इजीन माइन है वो समाजанич वह कई गुटों में बटा हुआ है output SUSCEB कंदम ने यह सबएलं सब्सक्राइब करेंगे और है तब अगर जो जाएं तो कहेंगी एक समुदाय कहेगा एक गुट कहेगा कि हम विरोध करते हैं दूसरा गुट अगर जो चार सदसे सरकार ने बनाएं तो यह कहते हैं कि यह पंडा प्रोईती नहीं है तो अब चीजे कैसे कि यह कि यह तो नहीं है वो आपने अपने पार्टी के लोग थे हमारे पंचाहे दो कि हम सब्सक्राइब को यह जो तदक्ष्न नामित के हैं हमको नहीं पूजा आपमें जो BJP करता है उसके बनाई आपने हम उठाएंगे सवाल पंडापरोईत नहीं है उनका पंडापरोईतर तो बेगा दारनाथ के जो हक रुख वह नहीं है वो लोग बोल दीजिए आप बोल के परिवार दिए नहीं है, हाक हकुभदारी ही है। है ङाप भूसा है नहीं हो आप नें कैसे बना दिया हमको पूछा आप के लाएक को हो कुछ अगर गुटों में बढ़ गया तीर पूर stitch समाज अगर गुटों में भी बढ़ गया तो क्या आप बात नहीं सुनेंगे अगर वो समस्यास से कोई गुट अगर आप कह रहें कि गुटों में बढ गया है तब भी क्या आप बात नहीं सुनेंगे अब यह कहते हैं कि वो हखक उधारive Rede ho विवाले, विवादा पाद सर भी ये वीमफ़नों कुझा चार वावधना। तो सरकार की मंसा यह रही है सरकार की मंसा साफ है उसके अंदर कोई भी घटना करम होगी उसका हम पहले से कर रहे हैं हम देवस्तानम बोल्ड का पिरोट भंग होने करेंगे ठीक ठीके बाउंगा जी लखपत बटोला जी बोलें जी आरे जी जैसे मैं पहले बात करें मैं केटलो जी की एक बात पर बड़ा विरोट करता हूं बार बार करें कि अलागा संग्दाए के लोग बड़िट के राजनात के अंदर है इस तो की बात रहे हैं देखो वहां पर एक ही संस्क्रिट के लोग है यह आपको समझना पढ़े कि कुछ ने समझाए के लोग है सुमझ ऐसे क्या ताप रियाब करें मैं आपकी आपकी बात को सुनगी ने कुछ नी बोला कॉंग्रेस के प्रधान मंतिरी ने कि कुछ करना जाए चार दिन तक आय नहीं तुम आपके मुक्य मंत्री टोस्ट और बेट खा रहे थे जब के दा पर नात की परास दी चल भई थी आज टीवी चैनल में बैट करके बोलते हैं उन्होंने 2013 से बोला है उसके बात से तेजी वहां पर काम करने क्या ही काम किया होता है पात आल पाइप दी तरकार की बाते करते हैं कान खूंचे सुन दो आप एक कान खूंचे सुन दो लगपस उसकार उनके खुले हुए आप बोलिए जल्दी से ने तो वक्त निकल जाएगा आपका अब को पता है मुआपजों की बंदरवाट की कॉंग्रेस ने कौन ने जांता है पुर्देश अपर बात बात करना पहले बताओ कि देवस्तानम बोर्ड का भंग होगा मुद्धे पर आओ आप अपर बात कर लो जो स्वामी जी कह रहे हैं उस पर जवाब दो जवाब दो आ अट ठर्या थे कृट्र आसी जी खुए है अट को वर्यों से ौछ समाफ़स जवाब ओं दरेयं, आप सवामी को जवाब दे रहें जवाब दे रहें, ठीक नमीन प्रिशाली नमीन प्रिशाली करने विपिन कैंतोला मैं आउगा, मैं आउगा, लकपत्बटोला साब मैं आउगा, क्यूंकि ये तीग पर जुड़ाओब है, परन क를 मकर्के सैथिय दिए मैं आओंगा मैं आओंगा इसे नहीं बात होगी रुकिए संतोष तिर्वेदी जी मेरी आवाज आप तक पहुंच नहीं बहुत सरकार के नुमाइंदे जुले हुए हैं उनका कहना है कि नीरप्रों समाजी इतने गुटों में बढ़ गया है किसकी बात सुनी जाए कि आप लो स्वामी जी की बात सुनने विपन कहना है मैं नवीन प्रशाली मैं आओंगा आपके पास विपन कैंदोला मैं आओंगा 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 लगपाजी संतोष जी की पहले बात मैं आओंगा जल्दी मैं आओंगा भी आपके बस मैं जल्दी से आपके पास आओंगा संतोष कुछ कहना चाहते संतोष जी बोलें अ हाँ संतोष जी बोले मेरी अवाज अगर आप तक पहुंच रही हो जल्दी से कि संतोष तिर्वेदी जी क्या मुझे सुन पारें आप मुझे लग रहा कि शायद उन तक बेरे आवाज नहीं पहुंच पारी लगपास साब जल्दी से अपनी बात को मुकंबल करें मैंने का उन्होंने जिस तरों से का कि वहां पे कही समधाई के लोग मैं एक बात किलियर कर देता हूं कि इस नातन संस्क्रित कर सिनातन का अलसारा एक हमारा पूज अस्तान है और इसको लेकर जिस तरों से यह चाहते हैं वह या तो यह समझा नहीं पार यह वहां पर इस तरों की इस्तित्या नहीं है मैं उसी जन्पत का रहने वाला हूं मैं यह दो तीन अकल पर्शन वे आपने देखा वहां पर चाल धाम को खोलने को लेकर अस्तान लोगों ने भूट बड़ा आंदोलन किया लेकिन सरकार ने उसको दवाने का काम किया ब्रश्टा चार की जहां तक बात कि क्यों आज आज आपने के रानात पे रखा हुआ आप आप यह सोच सकते हैं यह कॉंघ्रेस आप नहीं लगा रहे कि जो इराज नीति करन करें प्रधान मंत्री जी स्वयां मॉनुटरिंग कर रहे हैं और ब्रश्टा चार हो रहा है अस्तानिया जो पंड्डा पुरोज समाज है अस्तानिया बेप्तिये हैं हमारे अवांसे का वि वैसा नहीं कि हम इन बातों को लेकर नहीं कर लेकिन क्योंकि केदारनाथ से जुड़ी भी आसता है इसको लेकर हम संजिती की हम नहीं चाहते कि वहां पर ताम उकर रोकने का काम किया जाए लगपाजी आपका सवाल आगे आपका सवाल पूरा हो गया मुझे सुन पाँ रहा है मुझे सुन पारहे हैं कितनी अच्छी है परदान मंस्री निए तो इसके आपको पता नहीं के रहुल गानी जी गए हैं मैं चाहूंगा कि सही तरीके से बात हो सही तरीके से जायज बात हो संतोर जी अपनी बात को रखें जल्दी से हाँ बोले संतोर जी मैं बीजेपी के जो परवक्ता यहां बैठ हुए हैं उनसे अन्रोथ करूँगा ऐसे सब दो को उप्योग न करें यह पाल्थी बेस का मामला नहीं है यह आद्या नादिकाल से हम लोगों की जो क्यादार Sc immature Sabah के जो पंचाएदे वह आद्यायन आदिकाल से है और आदि आने वियर भी ना है वहत बातने का काम आप बिल्डिल भी न हाक रखाई है अफ कुकर को Parliament mean का मंधिरों प्यतों पुंडा प्रोई नहीं है इंत 93 अफ्षी संथ लेजराि के थीजरानी नहीं दשהर्का कर चाफ तिकट त्टिक संदॉर जी बोली बने आप और अब अप बोले नहीं देओं जो देख्यों convenio मैं पूशना चाहूँगा, जिस तरह से पंडा, प्रोईत, अक़ाडा चारधाम, अक्ल भार्टिया से तिर्ठेगमें, विरोष कर रहे हैं सब एक गुट में हैं पूरा विश्वा, मैं जो है अक्ल भार्टिया, तिर्ठेगमें, समाज का जो है अखल भार्तिया जो है कि उपाजक्ष भी हूँ और मैं बोलना चाहूंगा कि हम सब एक ही मन्त से संतोर जा मैं इसी सवाल को लेता हूँ विपिन कैंतोल आपने ये किसादार पर खह दिया कि तीर पर समाज गुटों में बटा हुआ जो देखिए जब इसके बात हुई और देवस्मों बोल्ट बना तो इन्हों ने आपतिया जताई उसकी में तरकार ने का इन्हों तो बड़ी बात साफ तो पर एक तरफ जिसे कह सकते हैं संगर्ष में के दार ना धाम है पूनिरमार कारियों को लेकर तमाम तरह के सवाल उठ रहे हैं फिसी पर हम बात करेंगे फिला रुकते हैं चोड़ा से ब्रेक के लिए आप देख रहे हैं के नियोज खबरों का सार्थी तस सितंबर को गणेश चतुर्थी है इस दिन भगवान श्री गणेश हमारे घर पधारते हैं इस साल हम सभी दिल्ली वासी मिलकर एक साथ गणेश चतुर्थी मनाएंगे गणेश चतुर्थी के शुब अवसर पर शाम साथ बजे से दिल्ली सरकार पूजन और आरती का भव्य आयोजन कर रही है भगवान श्री गणेश जी के पूजन कारिक्रम में अपने सभी मंत्रियों के साथ माननिय मुख्य मंत्री अर्विंद केजरीवाल जी भी शामिल होंगे पूजन कारिक्रम का टीवी चानल्स पर भी लाइव टेलिकास्ट होगा ताकि आप सभी अपने परिवार के साथ इस पूजन का हिस्सा बन सकें इस बार हम सब मिलकर भगवान श्री गणेश जी की पूजा आर्चना करेंगे विग्न हर्ता भगवान गणपती हम सभी को अपना आशीरवाद देंगे और सब की मनुकामनाय पूरी करेंगे आप देख रहे हैं की नियोस ख़बरों का सार्थी जाओंगा कि जल्दी से आपकी बात आजेओ मेरा सवाल का जवाब दीजे कि जिस तरह से तीद प्रोई समाज पूनिर्माण के कामों को लेकर समाल उठा रहा है मैं चाहूंगा कि आप लोग की क्या मांगे और वो मांगे अगर सरकार नहीं मानती है उन समस्याओं को अगर नहीं सुनती है तो अगला कदम आपका क्या होने वाला है देखो ये आज नहीं बात नहीं है हम सरकार को 2013 के बाद से केदानाथ के पुननिर्मान कारे के सम्मंद में बार बार अवगत करा रहे हैं कि यहां के अनुकूल सारे काम यहां के दानाथ के अनुकूल होना चीए सारे पहले जो है वहां के जो देखोचा 13 के आप दामे लोगों के भवन लोगों के धर्मसालाएं जो वासा उथ हुई है उन लोगों को पहले बसाओ सरकार जो है दूसरे मार्ग पर चले गई सरकार जो है हमारे आदिया नादिकास है जो संत वहाँ पर तपश्या कर रहे थे उन संतों का रूप लेका उन संतों की गुफाओं का रूप लेका चेंज करके जो है जो मोदी गुफा अरना गुफा प्रना गुफा तमान सारी और द्रिम प्रोजेक्ट के वारा उस गुपा का नाम मोधी गुपा रख दिया गया, सरकार अपने मार्ग से भटक गई है, हम सरकार को अवगत कराना चाहते हैं, मार्ग से नहीं भटके, और अभी भी अज़र सरकार नहीं सुदरती है, नहीं मानती है, हम जो है कड़ा आप लोग को क्या है? हमने एक ही बात कहा, हम आदी अनादिकाल से हमारी एक ही सबा है, स्री सबाग के दाना सबा है, और एक महापंचार जो चारो धामों के हैं, उनके अलावा इनको अगर कोई गुट दिक रहा है, तो इनकी गलत फ्हेमी हैं, ये ऐसे गलत फ्हेमी में न रहे, ये पांच साल का सकता नहीं है, ये आन्याद आदिकाल का सकता है, भगवान संकराश करे के युग का युग से तीर्ट प्रोईत हैं, ये ऐसे गुटों में न बाटे, ये पांच साल आप जए, पांच साल दूसरा रहेगा, पांच साल तीसरा रहेगा, आप जो है, आपकी गलत पहनी है, तीर्ट प्रोईत समाज के साथ किस तरह से खड़ी है? अधिकरन करने की कोशिश भारती तापार्टी की सरकार कर रही है, आमाधी पार्टी उसी कड़ी बिन्दा करती है, पूरी तरह से हम पंड़ाप्रोई समाज और अपने हक अकुब धारियों के साथ अंतिम लड़ाई तक इसको लड़ते रहेंगे, जब तक नियाई नहीं मि परिशाली जी आप आफंदी पार्टी का कोई नेता क्या कहई केदारणात गया उसने देखा कि पूरी निर्माल के काम किस तरह से चल रहे हैं, वहाँ पर किस तरह से लापरवाही हो रही है, या तीर प्रोई जो समाज हैं उनकी क्या समस्या हैं, क्या कभी आप लोगों ने जानने की कोशिश करी इसको लेकर? पण्डापरोहिसमाच की बीच में जो फठी सरकार में करने कोशिश की है, हमने काह Quran बने के हैं, और पन्डापरोहिसमाच सीथे तौर पर वारता करें और इस लिवऽस्थानम बोड को उसक्ते सर के दो हुठ जाए गया उसके अलावा भी हम कुछ दिन में और इस आंजनन को आगे बढ़ाएंगे और अपने पंडा प्रोहित समाज के साथ आंदुलन को तब तक आगे बढ़ाएंगे जब तक सरकार इसको सुन नहीं ले थी तब तक जिसे कह सकते हैं आबादी पार्टी के नियता नहींट प्रिशाली का कहना है कि हम तीर प्रोहित समाज के साथ खड़ रहेंगे फिलाल बहुत बहुत शुक्रिया संतोर जी हम से जुनने के लिए और अपनी बात रखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया नहीं प्रिशाली जी बहुत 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 बहु फिलाल देव मुमी के दंगल में इतना ही वने रही हमारे साथ नमस्कार